उदाहरन एक एक कर्मचारी की वित्ती वर्ष दो हजार आठ नौ में आए चार लाख अठाईस जार रुपे थी उसने पच्छिस सो रुपे प्रती महा सामान्य भविश निधी में तथा 25,000 रुपे अर्ध वार्शी की जीवन बीमा पॉलिसी प्रीमियम में जमा किया उसने 30,000 रुपे का राष्टी बचत पत्र खरीदा तथा 25,000 रुपे एक चेरीटेबल ट्रस्ट में दान किये कर्मचारी द्वारा वित्ती वर्ष के अंतिम महा में चुकाई गई आयकर की धन राशी ग्याद कीजिए आयकर की धारा 80C के अंतरगत सामाने भविशनिधी, जीवन भीमा प्रीमियम और राश्टी बचत पत्र आदी में जमा के कुल 1 लाख रुपे तक आयकर से छूट है ग्रमांक कर्योग्य सीमा आयकर की दर पहला डेड़ लाख रुपे तक कोई आयकर नहीं दूसरा एक लाख पचास जार एक रुपे से तीन लाख रुपे तक दस प्रतिशत तीसरा तीन लाख एक रुपे से पांच लाख रुपे तक बीस प्रतिशत इसके अतिरिक्त आयकर क तीन प्रतिशत शिक्षा अधिभार लगाया जाएगा हल एक करमचारी की कुल आए ये दिया गया है हमारे पास चार लाक अठाईस हजार रुपए ट्रस्ट में ट्रस्ट में दान की गई राशी ये हमारे पास है पचीस हजार रुपए का पचास प्रतिशत कटोती होंगी तो ये हो गया अपना पचीस हजार गुणित पचास प्रतिशत कचीन हटाएंगे तो बटा सौ तो छूट की राशी चूट की राशी बराबर ये हो जाएंगे पचीस हजार पांच सो रुपए शेश आए बराबर चार लाख अठाईस हजार रुपए रिण बारह हजार पांच सो रुपए घटाने पर प्राप्त होंगा हमारी पास चार लाख पंद्रह हजार पांच सो रुपए आएकर की धारा अस्सी के अंतरगत जमा कूल्रशी बराबर समान भविष्य निदी भविष्य निदी धन जिवन भीमा प्रेमियम धन जिवन भीमा प्रेमियम धन राश्टी राश्टी बचत पत्र जो कि होंगा हमारे पास बराबर यह है वमारप 2500 गुणित बारा धन 25,000 गुणित दो क्योंकि यह अर्दवार्षी के तो गुणा दो करेंगे यह प्रती महा है तो बारा से हम करेंगे और राश्टी बचत पत्र जो है वर्ष में एक बार 30,000 रुपय की दू जमा किया जा रहा है तो 2512 को 12 से गुणा करने पर हमें प्राप्तों का 30,000 रुपए धन 25,000 को 2 से गुणा करने पर 50,000 रुपए धन 30,000 रुपए हमारा राष्टी बचत पत्र जो है इसका योग जो है हमारा 1,10,000 रुपए जो एक लाख एक लाख से अधिक है आएकर में छूट की राशी आएकर में छूट की राशी जो है हमारे पास वो एक लाख रुपए है है अतह कर योग आए जो होंगी वो होंगी हमारी चार लाख हमने ग्याद किया था चार लाख 15,500 जो रुपए है में एक लाख रुपए हम यहां घटा देंगे एक लाख रुपए जब हम घटाएंगे तो हमें प्राप्त होंगा 3,15,500 रुपए आगे देखते हैं अगले प्रिष्ट में दिये गए दिये गए आएकर की दर क्रमांग तीन के अनुसार प्रेश्ट में जो दिया हुआ है क्रमांग तीन के अनुसार बराबर प्रथम प्रथम एक लाख पचास हजार रुपए तक कोई कर नहीं कोई कर नहीं आएकर बराबर एक लाख पचास हजार रुपए का दस प्रतिशत धन एक लाख पच्पन हजार का बीस प्रतिशत बराबर एक लाख पचास जार का दस प्रतिशत जो है वह पंद्रह हजार रुपए होंगा पंद्रह हजार रुपए उसी तरह से एक लाख पच्पन हजार का बीस प्रतिशत जो है तीन हजार एक सो रुपए होंगा तो इस तरह से इनका योग जो है वह है अठारा हजार एक सो रुपए तो शिक्षा शिक्षा अधिभार शिक्षा अधिभार बराबर 18,100 का 3 प्रतिश्चत हम ज्याद करेंगे तो 18,100 का 3 प्रतिश्चत निकालने के लिए 18,100 गुडित 3 बटा 100 बराबर ये आएंगा 543 रुपए अब हम ज्याद करेंगे कुल दे आयकर कुल दे आयकर हमारे पास है 18,100 रुपए हमने आयकर ग्याद किया था और हमने 543 रुपए शिक्षा अधिभार ग्याद किया और 18,100 में 543 रुपए को का योग जो है वो हमें प्राप्त होंगा 18,643 रुपए तो इस तरह से हमने ग्याद किया कि कुल इस तरह से हमने ग्याद किया कि कुल दे आयकर जो है वो हमारा 18,643 रुपए है यह सुधारण का हल होगा